पूछने का मौका देने के लिए। राहुल जी, हमने देखा है जब ये यात्रा चल रही है आपकी टी शर्ट बहुत चर्चाओं में है और ख़ासतौर से और ये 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 ये।
मुझे आप लोगों ने डांट भी पड़वा दी, डांट पड़वा दी आपने मुझे, टी शर्ट टी शर्ट कर करके मामा ने डांट मार दी मुझे कि तुम कैसे घूम रहे हो।
जी हाँ दोस्तों, राहुल गांधी आजकल परिपक्व नेता के साथ साथ वीटी भी बहुत हो गए हैं और इसी तरह से आए दिन अक्सर जर्नलिस्टों को इसी तरह के वीटी जवाब दिया करते हैं। खैर, आपको मालूम है कि एक जो, जो ठहरा हुआ पानी होता है, जब पानी बिल्कुल शांत होता है, किसी झील में या किसी समंदर में आपने देखा होगा शांत पानी होता है, जब उस पानी के नीचे की ज़मीन हिलती है तो उस समुंदर में एक ज्वार आता है, एक तूफान, एक हलचल पैदा होती है। जी हाँ, वो हलचल कई बार इतनी बड़ी होती है कि आसपास की सब चीज़ों को हिला देती है, ना सिर्फ उस समुद्र को या उस ठहरे, ठहरे पानी को हिलाती है, बल्कि आसपास की ज़मीन भी हिला देती है। ऐसा ही कुछ हालचाल पिछले आठ सालों से भारत की राजनीति में था। शिथिल पड़ी थी, शांत पड़ा था राजनीति का पानी, एकदम ठंडा पड़ा था, सतह पे लगता था, सिर्फ ऊपर जो दिखता था सतह पे वो दिखता था मोदी और BJP. लेकिन राहुल गांधी की एक यात्रा ने इस पानी के नीचे की ज़मीन को कुछ इस कदर हिलाया है कि इस वक्त देश में राजनीतिक भूचाल आया हुआ है। जी हाँ, अलग-अलग तरह पे अलग-अलग जगह पे बहुत तरह का भूचाल आया हुआ है। किसी को सामने आने पे मजबूर कर दिया है तो किसी को वापस दो कदम पीछे खींचने पे मजबूर कर दिया है। किसी की हवाइयाँ उड़ी हुई है तो किसी को मंदिर का सहारा लेना पड़ रहा है। और हुआ कब है ये और किसकी वजह से हुआ है? सिर्फ एक यात्रा की वजह से, और पिछले 112-13 दिनों में ये सारा खेल हुआ है। आपको याद है जब राहुल गांधी की यात्रा शुरू हुई थी तो वो चाहे पत्रकार हो, चाहे वो BJP हो, चाहे वो विपक्षी दल हो, चाहे हम लोग डिजिटल मीडिया के लोग हों या चाहे वो कांग्रेस के खुद के लोग हों, सबको शक व शुबा थी कि शायद ये यात्रा उतनी कामयाब ना हो पाए जितनी अक्सर भारत में यात्राएं कामयाब हुआ करती हैं। सबको तो ये भी डाउट था कि क्या राहुल गांधी ये यात्रा पूरी कर पाएंगे, अगर पूरी करेंगे तो क्या पैदल कर पाएंगे या गाड़ी में बीच में बैठ जाएंगे या कहीं बीच में ब्रेक लेके छुट्टियां मनाने चले जाएंगे। लेकिन सबको गलत साबित करते हुए आज राहुल गांधी तकरीबन यात्रा के मुहाने, खात्मे के मुहाने पर हैं। हरियाणा का दो तीन दिन बचे हैं, उसके बाद सीधा पंजाब, दो दिन के बाद पंजाब और फिर जम्मू कश्मीर। और इसी यात्रा के दौरान राहुल गांधी के खुद के व्यक्तित्व में बहुत बेहतरीन और बहुत बड़े बदलाव आए हैं। ये राहुल गांधी माने या न माने, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उनसे पूछते हैं तो वो कहते हैं कि ये आपको देखना है कि राहुल गांधी में कुछ बदलाव आया कि नहीं आया, लेकिन कहीं ना कहीं अंदर से वो भी मानते हैं कि राहुल गांधी में वो बदलाव ज़रूर आया है। वो आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज या उनकी रैलियों में देख सकते हैं कि वो राहुल गांधी जिस कॉन्फिडेंस में बात करते हैं वो चार महीने पहले या पाँच महीने पहले वो राहुल गांधी बिल्कुल अलग थे।
राहुल गांधी ये भी कहते हैं कि उन्होंने राहुल गांधी को कहीं पीछे छोड़ दिया है। वो तो ये भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहेंगे कि वो राहुल गांधी मर गया है, ये सिर्फ नज़रों में है, लेकिन ऐसा नहीं है। राहुल गांधी वही है, लेकिन जो उसके ऊपर एक परत चढ़ी हुई थी, राहुल गांधी के अंदर एक कॉन्फिडेंस की कमी की परत चढ़ी हुई थी, वो परत उतरी है दरअसल। और परत उतरने, उतरने के बाद जिस राहुल गांधी को नेता भी लोग नहीं समझते थे, आज उस राहुल गांधी को जन नेता मानने लगे हैं। और हुआ किससे? सिर्फ और सिर्फ सड़क में उतरने से, सिर्फ और सिर्फ लोगों के बीच उतरने से। मैं ये नहीं कहता कि कोई भी नेता ज़मीन पे उतरे उसके साथ इतना ही बदलाव आएगा, उसको इतना ही प्यार मिलेगा, जी नहीं। हो सकता है किसी को कम मिले, किसी को ज़्यादा मिले, मिलता ज़रूर है, लेकिन राहुल गांधी को एक्स्ट्रा जो लोगों का अफेक्शन मिल रहा है वो इसलिए मिल रहा है कि किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था कि गांधी परिवार का बेटा, जो एक फर्स्ट फैमिली ऑफ इंडिया जिसको कहा जाता है, और हम पिछले सत्तर सालों से कहा, लगातार कहा था, कहता जा रहे हैं लोग उनको फर्स्ट फैमिली ऑफ इंडिया, उसका एक लड़का सड़क पर उतरेगा और देश के एक कोने से दूसरे कोने को नापेगा, तकरीबन साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर की यात्रा करेगा, वो भी पैदल, और वो भी एक सिंगल टी शर्ट में, चाहे सर्दी हो, चाहे जाड़ा हो, चाहे गर्मी हो, चाहे बारिश हो, वो डटा रहेगा, वो खड़ा रहेगा। वो तस्वीरें भी आई, वो सबके दिल को छुई, इसलिए राहुल गांधी को मुझे लगता है ज़्यादा इफेक्शन मिल रहा है। खैर, बात कर रहे थे राजनीतिक हलचल की। जी हाँ, राहुल गांधी की इस यात्रा के बाद आपने एक नोट किया है कि पिछले तकरीबन दो महीने में या तीन महीने में या 113 दिन ही आप मान के चलिए, 113 में से अगर आप शुरू के 15-20 दिन उनके छोड़ दीजिए, खास करके जब राहुल गांधी की यात्रा एंटर करती है कर्नाटक में, उसके बाद से लेके अब तक राजनीतिक हलचल और दूसरी तरह की हलचल, खास करके राजनीति से जुड़ी हुई हलचल हिंदुस्तान में बहुत बढ़ गई है। क्योंकि इसकी एक वजह यह भी है कि बीजेपी ने पहले दिन से इस यात्रा को नकारने की कोशिश की, लेकिन एक भी बार बीजेपी अपने इस मकसद में कामयाब नहीं हो पाई। अब कहीं जाके थक हार कर यह भी लगने लगा है कि बीजेपी इस मामले में अब हार मानने लगी है, क्योंकि अब बीजेपी इस यात्रा को नकारने के लिए ऐसे ऐसे बहाने ढूंढने लगी है जिस पर लोग तो छोड़िए, वो खुद जो बोलता है, जो इस पर सवाल उठाते हैं, वो खुद को भी विश्वास नहीं कि मैं सही सवाल उठा रहा हूँ कि नहीं उठा रहा। इसलिए आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि राजनीतिक हलचल कैसे शुरू हुई और कहाँ तक पहुँच गई है। दूसरी राजनीतिक हलचल या दूसरी जो हलचल हुई है राहुल गांधी के इस यात्रा की वजह से, वो ये है कि जो शख्स पिछले आठ सालों में सिर्फ सुनाई देता था या सिर्फ कभी-कभी दिखाई देता था, सुनाई देता था मतलब दूसरों की ज़ुबान पे सुनाई देता था, कभी खुद नहीं बोलता सुनाई देता था और दिखाई भी कभी-कभी देता था, लेकिन नाम उसका पूरी दुनिया में गूंजता था, वो भी मजबूर हो गया सामने आने के लिए, मीडिया से बात करने के लिए। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ गौतम अडानी की। सोचिए गौतम अडानी को क्या ज़रूरत पड़ी थी कि अब मीडिया से जगह जगह इंटरव्यू देते फिर रहे हैं, कभी इंडिया टीवी पे तो कभी इंडिया टुडे पे, कभी आज तक पे। क्यों दे रहे हैं इंटरव्यू? किसने मजबूर किया उन्हें सामने आने के लिए? किसने मजबूर किया उन उन्हें अपनी सफाई देने के लिए?
उन्हें मजबूर किया प्रधानमंत्री मोदी ने, और प्रधानमंत्री मोदी को मजबूर किया राहुल गांधी के लगातार हो रहे हमलों ने। जी हाँ, इस पूरे सर्कल में अब हुआ ये आलम ये हुआ कि इसका रिजल्ट ये निकला कि अडानी जी को खुद अब सामने आकर सफाइयाँ देनी पड़ रही है। क्या कभी अंबानी पे भी हमेशा आरोप लगे, अंबानी ने कभी सफाइयाँ दी, अंबानी को कभी ऐसे आना पड़ा? कभी नहीं आना पड़ा। अडानी को मीडिया समूह खरीदने के बावजूद भी खुद सफाइयाँ देने सामने आना पड़ रहा है। दूसरी हलचल जो वो पैदा हुई, जो इससे हुई, कभी कांग्रेस तो छोड़िए, कांग्रेस का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, या हमारा या आपका, ये जो जेन्युइन मीडिया है, किसी ने भी ये सोच, सपने में भी नहीं सोचा था, खुद BJP और संघ ने नहीं ये सोचा था कि साधु संत और संघ के नेता राहुल गांधी की यात्रा के समर्थन में आएंगे। अभी कुछ दिन पहले मैंने अपने प्रोग्राम में बताया था कि किस तरह से अयोध्या से साधु संत राहुल गांधी को आशीर्वाद दे रहे हैं, किस तरह से चंपत राय जो आरएसएस के बहुत बड़े नेता माने जाते हैं और राम जन्मभूमि या राम मंदिर के निर्माण की पूरी देखरेख कर रहे हैं, वो भी राहुल गांधी की तारीफ कर रहे हैं। तो सोचिए, क्या कभी BJP ने सोचा होगा कि इस तरह से राहुल गांधी को समर्थन मिलेगा, या कांग्रेस ने भी नहीं सोचा था, खुद राहुल गांधी ने शायद ये नहीं सोचा था कि इस तरह का समर्थन मिलेगा। लेकिन राहुल गांधी जब भी, जब उन्होंने वो सिया राम वाली बात करी, श्री राम और सिया राम के नारे वाली बात की, तब कहीं ना कहीं राहुल गांधी को ये ज़रूर था कि कुछ BJP में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दिल से हिंदुत्व को मानते हैं, लेकिन जो BJP जिस ढर्रे पे या जिस हिंदुत्व पे अभी चल रही है, या जो दो लोगों के पास पावर सेंटर हो गया है BJP में, उससे कहीं ना कहीं नाखुश है। ये राहुल गांधी जानते थे, इसीलिए राहुल गांधी बार बार वो मुद्दा उठा रहे थे और उन्हें मालूम था कि राहुल, उन्हें अगर कहीं कोई अल्टरनेट प्लेटफॉर्म मिलेगा तो वो ज़रूर खुल के आएंगे, और वो असर आपको अयोध्या के संतों में और संघ के नेताओं में दिखा। ये थी दूसरी हलचल जो हुई है अभी। अब तीसरी हलचल आपको मालूम है दो तीन दिन पहले हुई है, जब जम्मू कश्मीर के 19 नेता वापस जो कांग्रेस छोड़ के गए थे वापस अपनी पुरानी पार्टी पर लौट आए, जिसमें पूर्व उप मुख्यमंत्री समेत कई नेता हैं जो गुलाम नबी आज़ाद के साथ बड़े जोश में गए थे, बड़े बुलंद तरीके से गए थे, लेकिन उन्हें तीन महीने में ही, इस यात्रा के तीन महीने में भी समझ में आ गया कि दरअसल कांग्रेस का भविष्य बहुत उज्जवल है, कांग्रेस बहुत ऊपर उठ रही है, लगातार अपने पुराने तौर पे या पुराने उसमें आ रही है जोश में, तो मजबूरन उन्हें भी वापस आना पड़ा। ये है दूसरी हलचल, क्योंकि ये सिर्फ जम्मू कश्मीर तक नहीं है बात, अभी आपको मध्य प्रदेश में ये चीज़ देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश में देखना भी बहुत सारे कांग्रेस के नेता वापस कांग्रेस में लौट के आएंगे। ये अलग बात है कि टिकट उन्हें मिले या ना मिले, लेकिन वापस ज़रूर आएंगे। बहुत सारे लोग असम में लौटेंगे आपको, और कई राज्यों में जहाँ जहाँ ये गए थे छोड़ के, सब लोग धीरे धीरे देखिएगा आपको कांग्रेस में 2024 से पहले पहले वापस आते नजर आएंगे। हरियाणा में, हरियाणा नहीं भूलूंगा मैं आपको, हरियाणा की भी बात करूंगा, हरियाणा में भी बहुत सारे लोग वापस आएंगे।
एक और हलचल जो कह रहे हैं, जिसको कह रहे हैं एक और चिंगारी लग चुकी है, धुआं उठने वाला है, कभी भी शोला बन सकता है, वो है जिन आठ सालों में इस अंधभक्त मीडिया ने या भगवा गैंग ने जिसे सबसे ज़्यादा आसान टारगेट जो मिला था, जिसे सबसे ज़्यादा टारगेट बनाया था राहुल गांधी के साथ साथ, वो थी हमारी फिल्म इंडस्ट्री, बॉलीवुड इंडस्ट्री। आए दिन जो BJP की लाइन पे नहीं चलता था, बायकॉट जो ट्रेंड है वो चला देते थे। कभी बायकॉट शाहरुख खान, कभी बायकॉट आमिर खान, कभी बायकॉट रणबीर कपूर। लेकिन जो उनके प्रोपोगंडा फिल्म बनाते हैं, जो उनके प्रोपोगंडा स्टार है अक्षय कुमार जैसे या विवेक अग्निहोत्री जैसे या अजय देवगन जैसे, उनका बायकॉट कभी नहीं चलता था। लेकिन अब पहली बार बॉलीवुड में भी बगावत के सुर इनके खिलाफ सामने सुनाई देने लगे। जब सुनील शेट्टी ने, आपने देखी होगी खबर, सुनील शेट्टी ने योगी आदित्यनाथ, जो हिंदुत्व का एक चेहरा, जो कट्टर चेहरा माना जाता है, उनके सामने ये सवाल उठाया कि आपको प्रधानमंत्री से कह के ये बायकॉट बॉलीवुड का ट्रेंड बंद करना होगा अगर आप चाहते हैं कि ये इंडस्ट्री सर्वाइव करे। तो आवाज़ें वहाँ से उठने लगी है, जहाँ से हमेशा ये माना जाता है कि सबसे कम आवाज़ें उठाई जाती है, सबसे ज़्यादा जो है वो डिप्लोमेसी जो करते हैं वो बॉलीवुड स्टार करते हैं, वो चाहे अब उनके खिलाफ हो रहे जुल्म हो या उनके खिलाफ हो रही नाइंसाफ़ी हो या किसी और के खिलाफ हो, लेकिन वो कभी आवाज़ नहीं उठाते। लेकिन अब आठ सालों में पहली बार बॉलीवुड से आवाज़ें उठने लगी हैं। अब अगर अगली हलचल की बात करें तो वो हलचल ये है कि देखिए, माने या न माने, लेकिन BJP या फिर गैर कांग्रेसी जितनी और विपक्षी पार्टियां हैं, सबकी इस वक्त हवा टाइट है। जो लोग ये समझ चुके थे कि कांग्रेस अब पुरानी बात हो चुकी है, भूतकाल की बात हो चुकी है, अब अगर विपक्ष को कोई आगे बढ़ा सकता है तो वो कोई और नेता होगा। हर रीजनल पार्टी का नेता अपने आप को प्रधानमंत्री मोदी के सामने का नेता मान रहा था और सोच रहा था कि विपक्ष उनके साथ आएगा। अब उसमें लंबी लाइन है, आपको मालूम है, लिस्ट में सारे नाम पड़े हैं, लेकिन उन सबको मुंह की खानी पड़ेगी। उन सबको मुंह जो है, उनके सबके मुंह खुले के खुले रह गए जब वो देख रहे हैं रोज़ाना कि राहुल गांधी जिस स्टेट में जा रहे हैं, हर स्टेट में पिछली स्टेट से ज़्यादा जन समर्थन, पिछली स्टेट से ज़्यादा जन सैलाब जो है उनके सामने आ रहा है। जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि जो फेज़ टू इस पर यात्रा का था वो ज़्यादा महत्वपूर्ण था और उस पर ज़्यादा समर्थन मिला, और ख़ास करके जब यूपी में बेतहाशा उन्हें जन समर्थन मिला ना, इसको देख के तो न सिर्फ वो जो गैर कांग्रेसी विपक्षी पार्टियां, BJP की खुद की आंखें खुली की खुली रह चुकी है। इस वक्त BJP में योगी आदित्यनाथ खुद परेशान हो गए हैं कि उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि यूपी में राहुल गांधी को इतना जन समर्थन मिलेगा। वो यूपी जहां पर एक विधायक है सिर्फ कांग्रेस का, एक विधायक और दो विधायक और एक जो है सांसद है, उस राज्य में, देश के सबसे बड़े राज्य में कांग्रेस जहां खत्म तकरीबन पिछले कई सालों से खत्म मानी जा रही है, वहां पर कांग्रेस अपने आप को रिवाइव कर सकती है राहुल गांधी की सिर्फ एक यात्रा से। तो ये आप सोचिए कि इसके बाद BJP, संघ या गैर कांग्रेसी पार्टी जितनी भी हैं, सबको अपनी पूरी स्ट्रेटजी बदलनी पड़ रही है, पूरा जो सिस्टम है या पूरी जो सोच है चौबीस को लेके वो बदलनी पड़ रही है।
अब इस यात्रा के बाद मुझे लगता है जिसमें सबसे ज़्यादा भूकंप, जो सबसे ज़्यादा हलचल या जिसकी सबसे ज़्यादा ज़मीन हिली है वो है BJP. जी हाँ, BJP को आप सोचिए कि इस यात्रा को नकारते नकारते थक गई, लेकिन यात्रा नहीं, जो है यात्रा का नेगेटिव पब्लिसिटी नहीं कर पाई BJP. अब तो ये हो गया कि BJP जितना इस यात्रा के बारे में बोलती है, ये यात्रा उतनी ही सफल होती जा रही है। और साथ ही साथ BJP की पूरी की पूरी प्रोपेगेंडा टीम फेल हो गई, पूरी की पूरी प्रोपेगेंडा टीम को इस यात्रा ने फेल कर दिया। उसके बाद BJP की ज़मीनें हिलनी तो तय थी, ज़मीन तो हिलनी तय ही तय थी। साथ में उसकी दिक्कत यह है कि इस साल अगर जम्मू कश्मीर को मिला दिया जाए तो तकरीबन 10 विधानसभाओं के चुनाव है। 10 विधानसभा चुनाव में BJP, अगर आप 4 महीने पहले BJP से पूछते तो शायद BJP छाती चौड़ी करके कहती कि हम 10 में से कम से कम 8 जीतेंगे या 10 के 10 जीते कहते। लेकिन आज की डेट में BJP का कोई नेता ये दावा नहीं कर सकता कि वो 5 भी चुनाव जीत पाएगा इन राज्यों में, खास करके उन राज्यों में जहां कांग्रेस और BJP का सीधा मुकाबला है। बड़े राज्य आप गिन लीजिए, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, इस तरह के बड़े राज्य, त्रिपुरा। तो आज कांग्रेस BJP उस हालत में नहीं है कि कॉन्फिडेंटली ये बात कह सके। और इसका देखिए, इसका असर आपको ये दिख रहा है कि इसकी जो उदाहरण है वो आपको ये दिख रहा है कि खुद गृह मंत्री अमित शाह को राम मंदिर निर्माण की डेट अनाउंस करनी पड़ रही है, वो भी स्टेज से, वो भी त्रिपुरा जैसे राज्य में। आप सोचिए कि मज, अगर ये मजबूरी ना होती, अगर राहुल गांधी ने उन्हें मजबूर ना किया होता या राहुल गांधी ने उनकी ज़मीन ना हिलाई होती, तो क्या ये डेट ऐसे अनाउंस होती? बाकायदा अयोध्या में ही कहीं जाके बहुत बड़ा फंक्शन होता, वहाँ प्रधानमंत्री जाते, सारे संत महात्मा होते, वहाँ जाके बाकायदा पूरे ताम झाम के साथ, लाव लश्कर के साथ ये डेट अनाउंस की जाती। लेकिन इस एक यात्रा ने इतना मजबूर कर दिया कि एक चुनावी रैली में गृह मंत्री को डेट अनाउंस करनी पड़ रही है, वो भी बिना किसी से कंसल्ट किए। जब अयोध्या बैठे जो साधु संत है या जो इस निर्माण से जुड़े लोग हैं, शायद उन्हें ये खबर भी नहीं होगी कि गृह मंत्री ने डेट अनाउंस कर दी कि किस दिन राम मंदिर का उद्घाटन होगा। अब आप सोचिए, जहाँ पर छोटी छोटी योजनाओं का उद्घाटन प्रधानमंत्री करते हैं, जहाँ पर वंदे मातरम ट्रेन जो हर जगह जहाँ जहाँ शुरू होती है उसको झंडा दिखाने प्रधानमंत्री खुद पहुँचते हैं, जहाँ नाली से लेके हवाई जहाज़ तक के निर्माण की सारी जो क्रेडिट है, सारा क्रेडिट प्रधानमंत्री मोदी को दिया जाता है, वहाँ पर BJP के सबसे बड़े जो तुरुप का पत्ता 2024 के लिए इसको मान रही है, राम मंदिर के उद्घाटन की डेट या राम मंदिर की शुरुआत की डेट प्रधानमंत्री नहीं कर रहे, अमित शाह कर रहे हैं, वो भी चुनावी रैली में। अब सोचिए, इतनी मजबूर हो गई है BJP. तो इस सारी चीज़ों में अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो मैं एक बात कह रहा हूँ कि ठहरे हुए पानी में भूचाल किसने लाया और भूचाल आया है तो किस कदर आया है।
एक बात मुझे बहुत गहराई से समझ आ गई है कि ये जो लड़ाई है ये एक्चुअली राजनीतिक लड़ाई नहीं है। सुपरफिशियली ये राजनीतिक लड़ाई है। जब से आरएसएस ने इस देश के जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको पकड़ा है, उस दिन से ये लड़ाई राजनीतिक नहीं रही। जो आपने कहा कार्यकर्ता में जोश आ गया है, ये तपस्या का संगठन है। इसको अगर आप तपस्या में लगाते हैं तो इसकी एनर्जी बढ़ती है। BJP पूजा का संगठन है, उसको अगर आप पूजा में लगाएंगे उसमें स्ट्रेंथ आती है। आरएसएस चाहता है कि फोर्सिबली उनकी पूजा हो, मोदी जी चाहते हैं, इसलिए वो आपसे नहीं मिलते हैं कि फोर्सिबली उनकी पूजा हो और देश में सब लोग उनकी पूजा करें।
जी हाँ, राहुल गांधी ठीक कह रहे हैं कि दरअसल ये लड़ाई विचारधाराओं की लड़ाई ज़्यादा है, राजनीतिक लड़ाई से ज़्यादा। और विचारधारा की लड़ाई में अब दरअसल लोग भी समझ चुके हैं कि जो विचारधारा उनके कानों में, उनके दिमाग में पिछले आठ सालों में ठूसी गई थी, वो विचारधारा दरअसल वो विचारधारा नहीं है जिसके लिए देश जाना जाता है या जिस रास्ते पे चल के, जिस विचारधारा पे चल के ये देश आगे बढ़ सकता है। ये लोगों को समझ में आने लगी है। बस ज़रूरत ये थी कि कोई समझाने वाला मिले, तो अब आठ सालों में पहली बार कोई सड़क पे उतर के उन्हें समझा रहा है, तो लोगों की समझ में ये बात आ रही है। और उम्मीद करते हैं कि चौबीस आने से पहले पहले काफ़ी लोगों तो लोगों तक ये बात पहुंच जाएगी, काफ़ी लोगों के दिमाग से जो फितूर है वो उतर जाएगा और काफ़ी लोग समझ चुके समझ जाएंगे कि दरअसल इस देश की धड़कन क्या है। आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करना ना भूलिएगा। नमस्कार।